Welcome to Food Villa Kolkata.
Hi Dosto, welcome to food villa Kolkata. हमारे Food Villa Kolkata में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग चटपटी, तीखी और मज़ेदार चाट pakora बनाने जा रहे हैं। ये बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनती है और बहुत चटपटी होती है। ये सबको बहुत पसंद आती है। तो ये चाट pakora बनाने के लिए हम लोगों को क्या क्या सामग्री लगेगी हम लोग अब दिखाते हैं। ये चना और खिसारी के दाल को मैंने मिक्स करके चार पाँच घंटे मैंने भिंगा लिया था। आप सिर्फ चने की दाल या खिसारी के दाल भी ले सकते हैं। ये दो प्याज है छोटी छोटी जिसे मैंने काट लिया है। ये एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट है। ये है धनिया पत्ता, ये है सेव भुजिया, ये खीरा है, ये एक नींबू है और ये करी पत्ता और ये हरा मिर्चा है। दाल को हम लोग पहले मिक्सर में पीस लेंगे। आप सिल बट्टे में भी पीस सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसे हल्का दरदरा पीसा है, आप देख सकते हैं। और इसमें मैंने पानी नहीं ऐड किया है। दाल को सोक करने के वक्त जो पानी बच गया था बस उसी से मैंने पीस लिया है। ये देखिए कितने अच्छे से ये अच्छे से पिस चुका है। बस इसी तरीके से आप लोग भी मिक्सर में या सिलबट्टे में पीस लीजिएगा। अब इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। ये पिसी हुई दाल में अब हम सारे मसाले डालेंगे। हम ये धनिया पत्ता इसको एकदम महीन महीन काट के हम इसमें डाल रहे हैं। आप इसी तरीके से डाल दीजिएगा। ये चॉप्ड किए हुए प्याज है, ये भी हम डाल रहे हैं। और ये कुछ करी पत्ते हैं जिसे मैंने काटा नहीं है, ये ऐसे ही मैं साबुत डाल दे रही हूँ। और हरे मिर्च आप अपने स्वाद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। और इसमें ये अदरक लहसुन का पेस्ट हम डाल देंगे।
स्वाद अनुसार नमक, और ये अजवाइन है जिसे थोड़ा हम क्रश करके इसमें डाल देंगे। ये अजवाइन डालने से ये pakora का टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है। अब इसे हम मिला लेंगे अच्छे से। मैंने सब मसाले को अच्छे से मिला दिया है। अब आखिर में हम ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल के अब इसे हम बहुत अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच के सहारे या हाथों के सहारे आप इसे जैसे भी आपकी मर्जी, आप इसे बहुत अच्छे से मिला लीजिएगा। ये देखिए मैंने मसाले दाल में बहुत अच्छे से सारे मिला दिए हैं। इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद हम लोग इसे फ्राई करने के लिए चलेंगे। pakora तलने के लिए कढ़ाई में तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इस साइज के हम छोटे छोटे पकोड़े इसमें हम लाइट फ्लेम में डालेंगे। ये देखिए, बस इसी तरीके से आप सारे पकोड़े इसमें डालिएगा। बिल्कुल लाइट फ्लेम में पहले हम लोग इसको फ्राई करेंगे। आप चम्मच से, हाथों से, मुझे हाथों से ज़्यादा आसानी होती है इसलिए मैं हाथों के सहारे से इसे डाल रही हूँ। आप चम्मच से भी डाल सकते हैं। इस तरह ये देखिए दोनों तरफ से मेरा pakora बहुत अच्छे से ये देखिए पक चुका है, एकदम गोल्डन हो चुका है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी जो पकोड़े हैं इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए सारे पकोड़े मैंने फ्राई कर लिए हैं और ये देखिए कितना क्रिस्पी है, ये आपको आवाज़ आ रही है। और अब मैं तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर तक बिल्कुल पक चुका है, ये बहुत ही टेस्टी हो गया है। अब इसे हम चाट के जैसा सजाएंगे। इस तरीके से मैंने एक छोटा सा बाउल लिया है और इसमें हम पकोड़े को रखेंगे। और ये मैंने दही को फेंट लिया था और इसमें थोड़ा नमक मैंने डाल दिया था। इसमें दही डालेंगे और ये कटे हुए खीरा डालेंगे, कटे हुए प्याज डालेंगे। आप चाहे तो कटे हुए प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। ये कटे हुए हरे मिर्च हैं और कुछ सेव भुजिया है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। और फिर ऊपर से हम और थोड़ा पकोड़े इसमें डालेंगे।
और इस तरीके से हम दही से इसको एक और बार सजा लेंगे। ये बहुत मज़ेदार टेस्ट देती है। ये देखिए चाट pakora मैंने बिल्कुल तैयार कर लिया है। इस तरीके से आप छोटे छोटे बाउल में या बड़े में आप बना के रख सकते हैं। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से ये देखिए दही से डेकोरेट किया है। आप देख सकते हैं सेव से, खीरे से, मिर्चे से और प्याज से। आप इसे बनाइए और अपने घर पे खाइए। ये बहुत ही मज़ेदार और यूनिक रेसिपी है। ये पकोड़े की आप लोग बहुत तरीके से पकोड़े खाए हैं, लेकिन तीखे, चटपटे और चाट पकोड़े, ये ये चाट पकोड़े आप शाम के नाश्ते में कोई गेस्ट आ जाए तो आप ये बना के खिला सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी और यूनिक रेसिपी है। आप अपने घर पे इस तरीके से बनाइए और ये झटपट बन जाती है। और साथ ही हमारे food villa Kolkata channel को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक और प्लीज़ कमेंट ज़रूर से ज़रूर करें। आप ये रेसिपी अपने घर पर बनाएं और ये कैसी बनी है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you so much.